विल्कम स्वागत है इस्टडी नॉलेज के चैनल में ये इस्टडी नॉलेज के चैनल में पुना आपके सर का बोज हटाने के लिए मैं वीडियो बनाना शुरू कर दिया हूँ जो केमिश्ट्री के लिए ज्यादा तर अब वीडियो बनेगा केमिश्ट्री important question मैं आज बताने वाला हूँ जो प्रारंब के पाँच अध्याय से लिया गया है अब वो पाँच अध्याय प्रारंब के कौन कौन से है ये आप देख लिजे यदि आप UP वोड से है तो आपके लिए ज्यादा बिटर होगा यदि आप किसी और वोड से है तो जो मैं अभी अध्याय का नाम लेने वाला हूँ कि वो कौन-कौन से पाँच अध्याय है अगर वो आपके बुक में वो अध्याय है तो ज्यादा तर आप उसे कोशिस करिए उस important question को देखने का मैं उस important question का हल भी देने वाला हूँ ठीक है जो ज्यादा तर पूछा ज्यादा क्यों उसी के बारे में हम अभी बात करेंगे अब त्रारम के वो पांच चेप्टर कौन-कौन से हैं पहला चेप्टर है ठोस अवस्था दूसरा चेप्टर है बिलियन तीसरा है वैद्दूत रसायन चोथा है राशानिक बलगत्की और फाइप नमबर प्रिश्टर रसायन तो इस पांच अध्याज से मिला कर बनाया गया है केमिश्टर के इंपोर्टन कौस्चन अब बात उठती है कि यह किसके लिए है ज्यादा तर वो कौन से इस्टूडन देख सकते हैं तो मैं इसके लिए थोड़ा सा बता देता हूँ देखिए पहली पॉइंट की बात करें तो इसमें देखिए जब सबसे ज़्यादा हम यह बताएंगे कि यह पांच अध्याज से कंप्लीट करके बनाया गया है अगर पांच अध्याज से कोस्चन उठाया जाए तो करीब 60 से 70 प्रशन ऐसे उठते हैं जिसे आप पढ़ सकते हैं लेकिन 60-70 प्रशन अगर आप पढ़ते हैं तो बाकी बुक कहा जाएगा तब तो प्राब्लम होगी कि यहीं अगर पांच चेप्टर से मैं 60-70 कोस्चन पढ़ लेता हूँ तब तो दिक्कत होने लगती है लेकिन इस सभी कोस्चनों को complete करके एकदम combine करके वो कोस्चन मैंने बनाया है जो ज़्यादा तर पूछाई जाता है और किसी को touch नहीं होता है जो ज़्यादा तर पूछा ज़्याता है किवल उसी के बारे बताया गया है पहले रम नमर मैं बताऊंगा कि इसमें 16 question को include किया गया है जो 5 chapter से लिया गया है 5 chapter से 5 chapter में से हमने 16 question को वो question complete किया है जो ज्यादा तर पूछा ही जाता है ये 16 question हर एक चीजों से complete किया गया है अवतार question bank unsolved सभी से related question complete किया गया है जो 5 chapter से ज़ाद तर पूछा जाता है अब second की बात करें तो second हम ये बताएंगे कि जो भी student अभी तक तैयारी नहीं किया है मालिक कि कोई भी student है वो अभी तक कोई भी तैयारी नहीं किया है या तो तैयारी हो गया है उसे समझ में नहीं आ रहा है कि मैं इसा क्या पढ़ हूँ जिससे मैं थोड़ा सा टेज हो जाऊँ तो उसके लिए ये वीडियो बना जा रहा है ये 16 को कम्प्लीटली देख ले 5 चेप्टर को जो कम्प्लीट करके बनाया जाएगा अभी आगे जो 5 चेप्टर है वो भी अभी जश्ट मिल जाएगा लेकिन 16 को जरूर देखेगा जो भी है आगे हम बताएंगे तो जिस भी इस्टूडेंट की जिसके तैयारी नहीं है या उसको समझ में नहीं आता है उसके लिए सबसे अंतिम रास्ता ये है जो मैं important question बता रहा हूँ उसको ज्यादा तर पड़े फिर अगली बात करें तो अगली बात यह है जिसको chemistry में बहुत ज्यादा problem होती जो एकदम कमजोर है पढ़ने वाला ही नहीं है एकदम समझ में नहीं आता है मैं क्या करूँ तो उसके लिए भी ये अंतिका रास्ता है ये 16 question को completely देखे अब numerical की बात करते हैं कि उसमें numerical भी तो पूछे जाते हैं तो numerical जिसको पता नहीं कि numerical मैं कैसे करूँ क्या करूँ तो numerical का मैंने ज्यादा तर जिस chapter से पूछा जाता है जैसे billion, रासानिक बलगत की, ठोस अवस्था इन सभी से अगर ज्यादा तर पूछे जाते तो इन सभी का billion या जिसका भी numerical है इसका मैंने link description में दे दिया है क्योंकि already मैंने इसका वीडियो बना दिया है लेकिन आप लोगों को मिला नहीं मिला ये मुझे नहीं पता इसलिए मैं description में link उसका दे देता हूँ आप वहां से numerical देख लेजिए और theoretical में solar question अभी आपको दिखाने लग वहां से देख लेजिए ये solar theoretical जो question है अगर ये समझ में ना आये तो उसके लिए आप एक काम और कीजिएगा अगर आपको इस theoretical में अगर समझ में ना आए कि याद कैसे करें हम देने के लिए तो दे देते हैं solar question लेकिन वो याद भी अगर नहों तो सबसे पले इसे like करिएगा वीडियो को लाइक करने के बाद तुरंद comment कीजिएगा comment में बताइगा कि सर हमें याद करने का trick बता दीजिए तो हम आपको वहाँ पे trick बता देंगे उस trick के मादव से आप वो solar question और आगे के जो 5 chapter देंगे उसको भी याद कर सकते हैं लेकिन इसके लिए आपको हमें comment बताना होगा कि सर हमें trick बता ये trick के मदद से याद करेंगे और numerical के लिए मैंने लिख दे दिया है तो चलिए वो कौन से 16 question है important मैं आपको दिखा देता हूँ तो यहाँ पर पहला question उठकर आता है राउल्ट का वास्पदाब on one लिखिए इसकी सीमाएं भी लिखिए तो देखिए इसमें हमें round का वास्पदाब लिखना है on one भी लिखना है साथ में उसकी सीमा भी लिखनी है तो इस तरह से question ज्यादा तर पूछे जाते हैं और इस question का answer आपको पीडियाप में description में मिल गया है वहाँ पे आप देख सकते हैं second question की बात करें redox विभव किसे कहते हैं ये भी most important question है जो redox विभव ज्यादा तर पूछे जाते हैं इसका भी मैंने description में इसका पीडियाप फाइल दे दिया है ती number कोला राउस का नियम क्या है ये पूछा जाता है इसको भी आतो कहीं note कर लीजिए अगर note नहीं करना चाहते है कि कौन-कौन से important question कैसे मैं note करूँ तो इस question का भी पीडियाप फाइल मैंने description में दे दिया है वहाँ पे भी देख सकते हैं question number 4 विद्दूत अभगटनी सेल तथा galveni सेल में अंतर बताईए अंतर किसमें बताना है विद्दूत अभगटनी और galveni सेल में इसका भी description मैंने पीडियाप फाइल ने दिया देख सकते हैं अगला है मानक इलक्टोड बीवा क्या है तता निल्चाज का समीकरण हमें समीकरण भी बताना है और इलक्टोड बीवा भी है अब देखे 7 question में 2 question complete है एक तो अभिक्रिया का वेग पूछेगा हो सकता है एक नमर के यह अलग कुछे यह अगर यह दोनों combine करे पूछता है तो यह अंक बढ़ा देता है ठिक तो अभिक्रिया का वेग और वेग इस तरह इन दोनों को आपको completely तयार करके जाना है अगर याद करने का trick न मिले तो trick आप जरूर पूछेगा आपको बताया जागा लेकिन trick पूछेने से पहले आप वीडियो को लाइक जरू कीज़ेगा तभी आप trick पूछे एट नमबर प्रथम कोटी की अविक्रिया और सुने कोटी की अविक्रिया ये ज्यादा तर पूछा जाता है दोनों एक में ज्यादा तर नहीं पूछा जाता है प्रथम कोटी की अविक्रिया अलग पूछेगा सुने कोटी की अभिक्रिया अलग पूछेगा अगर ये पूछता है तो ये नहीं पूछेगा अगर ये पूछता है तो ये नहीं पूछेगा ये चीज होता है ज्यादा तर उसके साथ साथ अगला कोश्चन उसमें complete टिए आडविक्ता क्या ये भी पूछा जाता है ठीक स्विछा नम्मर 9 प्रथम कोठी की अभिग्रिया के लिए ब्याज़क प्राप्त किए यह ज्यादा तर most important जो numerical type में डेर वेसन आता है वो फूचा जाता है कि प्रतम कोटी के अभिक्रिया के लिए बेंजय क्या होता है वो प्राप्त करना होता है 10 number question आभासी एकाडू अभिक्रिया का उधारण द्वारा समझाईए 11 उत्प्रेरण क्या है रिडात्मक उत्प्रेरण को समझाईए तो उत्प्रेरण क्या है पहले वो बताईए फिर रिडात्मक और धनात्मक ये दोनों अलग अलग होता है लेकिन रिडात्मक को ज्यादा तर पूचा जाता है अगला question समांग तथा बिसमांग उत्प्रेड़क क्या है उसको उधारण देकर समझाईए तो इधर जितने भी question मैं दे रहा हूं ये सारे उधारण देकर समझाईगे तभी आपको question में total number मिलेंगे question number 13 स्वा उत्प्रेड़क को उधारण देकर समझाईए और प्रेरिक उत्प्रेड़क को उधारण देकर समझाईए तो इधर जितने भी question मैं दे रहा हूं सभी को उधारण देकर समझाना है तभी आपको फूल मार्क्स मिलेंगे ऐसा नहीं है कि फूल मार्क्स नहीं मिलेंग ब्राउनी कती क्या है और हार्डी सुल्जे का नियम यह अलागला कोश्चर पूछता है एक बार ब्राउनी कती अगर पूछेगा तो हार्डी सुल्जे नहीं पूछेगा अगर यह पूछता है तो यह नहीं पूछेगा दोनों में से एक आना कंपल्सरी होता है ज्यादतर तो आपको प्रोवाइड कराईए मिलते हैं अंगले वीडियो में तब तक के लिए जय हैं जय भार